नमस्कार में वन्नों सिंग और आप देख रहे हैं जीयस नियूजा ये देखते हैं विहार की बड़ी खबर तीज पर जीयस बेस्ट फोटो कंपेटिशन पर आज साम च्छा बजे से दूशरे दिन दस बजे तक भेज कर फोटो पाएंगे एक आकरसक उपहार तीज पूजा के अपसर पर पाठिकाओं के लिए जीयस नियूज लाया है परिधान बेस्ट फोटो कंपेटिशन जी हां तीज पूजा के अपसर पर फोटो सेलफी भेज कर आकरसक उपहार प्राप्त कर सकते हैं आपको बता दे की प्रतियोगिता निशुल्क होगा और बिना किसी चार्ज के सिर्फ जीयस नियूज की पार्ठिकाओं के लिए होगा इसके लिए आप अपना एक फोटो या सेल्फी जो अपने पडिवार के साथ हो नाम पते के साथ हमारे वाट्सप नमर पर भेज कर प्र आपका ही सामिल हो शक्ति हैं आज अखंड सुहाग का ब्रत हरी तालिका तीज है हरी तालिका तीज पर आज महिलाएं अखंड सुहाग के लिए निर्जला व्रत रखेंगी पाडम-बाडिक रूप से ब्रत पूजन को लेकर गुरुवार को घड़ों में तयारियां की गई म महिलाओं ने साज रिंगार और पूजन सामागरी की खड़ी दारी की पहली बार व्रत रखने वाली महिलाओं और कन्याओं में ज्यादा उत्सा है इस अफशर पर ब्रती महिलाएं भगवान सिव और पाडवती का विधी विधान से पूजन करेगी जीयस नियूज की टीम क उपर फिरर से कोड़ोणा का खत्रा मट रहा है लालू यादब की सुरक्षा में तैनाथ पूलीस कर्मी को और पॉरोणा बॉज scarf पाएगा एक्षन में दिखी CVI केंद्रिय जाज ब्योडों की टीम सुसान सिंग राजपूत मौत के मामले से जुरे एक व्यक्ति को पूस्ताज के लिए गेश्ठ हाउस लेकर पहुची है जहां वे रह रहे हैं सुत्रों के मुताविक गुरुवार को दिल्ली से आए CVI अधिकारियों क की बैठक मुंबाई के संता क्रूज में एयरफोर्स ट्रांजिट फैसलीटी में हो रही है CVI की टीम सुसान सिंग राजपूत के बांदरा इस्थित आवास से मामली की जास सुरू करेगी जहां वह 14 जून को मुरित मिले थे इस भी CVI अधिकारियों ने असपश्ट किया है क कि वह मौत के मामले में किसी भी संदिक्द को तब तक गिरफतार नहीं करेगी भागलपूर में आरजेडी विधी प्रकोष्ट की हुई बैठक चुनाव की तैयारियों पर चर्चा बिहार में विधानसवा चुनाव होना है वही चुनाव को लेकर तैयारी शुरू कर दी ग कि अव मानना का नोटिस जाड़ी करने और दोसी करार किये जाने के विरोध में हस्ताक्षर अभ्यान चलाने का भी निर्ने लिया कोरोना के नाम पर थमाया 6 लाग का बिल डीम ने इस नीजी अस्पताल को कर दिया सील एक तरफ कोरोना शंकट में लोग परिशान है तो वही कुछ नीजी अस्पताल इसे अवशर बनाने में लगे हुए हैं एक मामला श्राम ने आया है कंकरबाग के जीडियम अस्पताल से जहां अस्पताल प्रवंदन ने पहले तो वहां भरती कोरोना मरीज को दूसरे अस्पताल सिफ्ट कर दिया और बाद में पड़ी जनों को इलाज के नाम पर 6 लाक रुपे का कच्चा बिल थमा दिया SDET छात्रों का जोड़दार प्रदर्शन सरकार के खिलाफ की नारेवाजी बिहार में सिख्छा व्यवस्था का हाल बेहाल हो चुका है जिसके विरोध में अवियर्थी सरकार के खिलाफ जम कर नारेवाजी करते नजर आते हैं ताजा मामला है कि SDET छात्रों ने एक वाड़ फिर BSEB गेट के पास परदर्शन किया छात्रों की मांग है कि उनके रिजल्ट को जल्द से जल्द प्रकाशित किया जाए सफाई में पटना के सबसे फिसड़ी आने पर लालू और तेजश्वी ने नितीज सरकार को घेरा पूछा सर्म आ रही है रैंकिंग में देश के सबसे गंदा शहर पटना के आने के बाद लालू पुछा है कि पटना का बुड़ा हाल करने में किसका हाथ है वही इसका भी दोश आप RGT और लालू पुछा को देंगे इस वक्त एक बड़ी खबर पटना से सामने आ रही है जहां लालू पुछाद यादप के बड़े बेटे तेजपरताब यादप ने अपने ससुर चंद्रिकार राई के ऊपर जवर्दस धमला बोला है गुरुबार को RGT छोड़ कर JTU में सामिल हुए चंद्रिकार राई के बारे में तेजपरताब ने कहा कि उनके सामने चंद्रिकार राई के खड़ा होने की आउकात नहीं है पत्नी एश्वारिया का वीडियो बना कर रखें है तेजपरताब बोले बहुत सारा वीडियो है दिखा दूंगा बिहार में इस साल विधान सवा चुनाव होने वाला है चुनाव से ठीक पहले लालू परिवार का व्यक्तिकत मामला फिर से लाइम लाइट में आने लगा है पार्टी से नाराज चल रहे तेजपरताब के ससूर चंद्रिकार राई ने गुरुवार को पार्टी छोड़ दी उन्होंने जेटीयो का दामन थाम लिया सेफाई दोड टाउन के बीच आर्थिक तंगी से जूज रहे बुनकरों को उत्थान के लिए सहर में कोकुन बैंक और बुनकर मॉल खोले जाएंगे जिससे बुनकर धागी की खड़ी दाड़ी वो अपने उत्पादों को मॉल में बेच सकेंगे इसके लिए जीरो माइल स्थित अस्पन स तिल्क मिल वर रेशम भवन को खोलने पर मंधन जाड़ी है रेशम उद्योग को बढ़ावा देनी के लिए जिला उद्योग कैंद्र ने डियम को प्रस्ताब भेजा है डियम ने उद्योग विभाग को पत्र भेज दिया है भागलपूर में टियम विउ में कॉपी विक्डी में कई फाइले गायब और नियम इतता से जुरी तिलका माजी भागलपूर बिश्व विद्याले प्रभाडी कुलपती डॉक्टर अजय कुमार सिंग ने जाज कमीटी से 20 अगस्त को जाज रिपोर्ट सौपने का निर्देश दिया खबर में आगे बढ़े उससे पहले आज का फास्ट जियस रिप्लाई का सवाल आ रहा है तो त्यार हो जाएए कमेंट बॉक्स में अपना जवाब देने के लिए तो शवाल ये रहा आपके मुबाईल स्क्रेन पर बिश्व पाड़िया वरन दिवस कब मनाया जाता है आपके ऑप्शन है ऑप्शन A 25 मार्च, ऑप्शन B 22 मार्च, ऑप्शन C 7 जून और ऑप्शन D 5 जून उम्मीद है आप लोग सभी अपना जवाब कमेंट बॉक्स में लिख दियोंगे अपने नाम और मुबाईल नमर के साथ अगर आपको लगता है कि आपका जवाब साहिए तो आप इस वीडियो को लाइक करें हमारे क्यानल को सब्सक्राइब करके बाले कॉन दबाए ताकि कल के क्विज में आप लोग सबसे पहले जवाब दे शकें तो चलिए आगे बढ़ते और देखते अगली खवर किसंगंज में पोठ्या इस्तित बंधन बैंक के एक कडमी के साथ जगडूबा सरक पर दिन दहाड़े अपराधियों ने 49,000 की लूट की खटना को अंजाम दिया इस खटना में नगदी के अलावा एक टैबलेट, एक मोबाइल फॉन वा बाइक की चावी भी छीन ली सिकायत को लेकर थाने पहुँचे पिरिजवासुदे मंडल की सिकायत पर पुलीस हीमां के विपाद में उलज गई पोठिया थाना अध्यक्ष पहार कट्टा बता रही है तो पहार कट्टा थाना अध्यक्ष पोठिया का मामला बता रही है भागलपूर में विक्रम सिला से इतु के बगल में बनने वाले फोर लेन पूल के लिए जमिन अधिकरहन की प्रक्रिया जल्द सुरूख करने का निर्देश प्रधान सचीब ने दिया वीडियो कांफंसिंग के माधियम से प्रधान सचीब ने रईयतों के भुगतान से संबंदित नोटिस चाड़ी करने का निर्देश दिया डियम ने बताया कि रईयतों को मुआवजा के लिए नोटिस भेजने से संबंदित साड़ी प्रक्रिया पूरी कर ली गई है अगले दो तीन दिनों में शबी रईयतों को नोटिस भेज दिया जाएगा बिर्पूर सरक के लिए मुआवजा का भुगतान करने का निर्देश प्रधान सचीब ने